गुड मॉर्निंग साई राम बच्चों। देखो, अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे बच्चों? व्याकरण। हिंदी पीरियड में हम पढ़ रहे थे व्याकरण का सेकंड चैप्टर वर्ण विचार। क्या पढ़ रहे थे? वर्ण विचार। वर्ण विचार के अंतर्गत हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा? भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती। वर्ण किसे कहते हैं? भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। फिर है हिंदी वर्णमाला में कुल ग्यारह स्वर तथा तैतीस व्यंजन हैं। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर के तीन भेद हैं, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। स्वर बिना किसी की सहायता से बोले जाते हैं और व्यंजनों के उच्चा, व्यंजनों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है। स्वरों की मात्राएँ होती हैं जो व्यंजनों की नहीं होती हैं, ठीक है? स्वरों की मात्राएँ होती हैं लेकिन व्यंजनों की नहीं होती है और व्यंजनों पर स्वरों की मात्राएँ लगाई जाती हैं, जबकि स्वरों पर स्वरों की मात्राएँ नहीं प्रयोग की जाती हैं। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, ई पे भी ई की मात्रा लगा देते हैं, ऊ पे भी ऊ की मात्रा लगा देते हैं, तो वो क्या है, गलत। स्वरों की मात्राएँ स्वरों पे नहीं लगती हैं, बल्कि स्वरों की मात्राएँ व्यंजनों पर लगाई जाती हैं। शब्द के वर्णों को अलग-अलग करके लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है। वर्ण विच्छेद, वर्ण विच्छेद किसे कहते हैं? जब शब्द को हम अलग-अलग करके लिखते हैं तो वो क्या कहलाता है, वर्ण विच्छेद। तो अभी तक हमने ये सब पढ़ा था, तो अब हम पढ़ेंगे क्या, अब इसका अभ्यास कार्य करेंगे। हम क्या करेंगे, अभ्यास कार्य। पहला है सोचे और बताइए। पहला क्वेश्चन क्या है, सोचिए और बताइए, मौखिक क्वेश्चन है। हिंदी की वर्णमाला में कितने स्वर होते हैं? अभी बताया था आपको कितने स्वर होते हैं, ग्यारह। कितने होते हैं, ग्यारह। शिरोरेखा से आप क्या समझते हैं? शिरोरेखा मैंने आपको बताई थी, शिरोरेखा क्या होती है, जो हम हिंदी और संस्कृत शब्दों के ऊपर जो लाइन खींचते हैं, खींचते हैं इंग्लिश के ऊपर तो हम कोई लाइन नहीं खींचते, ए लिखते हैं सीधा ए, लेकिन आ जब हम लिखते हैं तो उसके ऊपर हम एक डंडी लगाते हैं, लाइन खींचते हैं, तो वही लाइन क्या कहलाती है, शिरोरेखा। समझ में आएगा? शिरोरेखा से आप क्या समझते हैं? हिंदी व संस्कृत शब्दों के ऊपर खींची जाने वाली रेखा शिरोरेखा कहलाती है। संयुक्त अक्षर कौन कौन से हैं? कौन कौन से आपको बताया था संयुक्त अक्षर? अक्षर, त्र, ज्ञ और स्र, ये चार क्या हैं आपके संयुक्ताक्षर हैं।
अब आते हैं हम question number two. Question number two में देखें, नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। वर्णों का व्यवस्थित समूह क्या कहलाता है? वर्णमाला। क्या कहलाता है आपका वर्णों का व्यवस्थित समूह? वर्णमाला। व्यंजनों को बोलने के लिए किसकी सहायता लेनी पड़ती है? स्वरों की। किसकी सहायता लेनी पड़ती है? स्वरों की। फिर है, विसर्ग का प्रयोग कहाँ किया जाता है? संस्कृत शब्दों में विसर्ग का प्रयोग किया जाता है। हलंत का प्रयोग कब किया जाता है? अरहित वर्णों को लिखने में। तो अरहित वर्ण व्यंजन, जब व्यंजनों के साथ कोई स्वर ना मिला हो या अ नहीं हो तो वहाँ पर हम क्या है, हलंत का प्रयोग करते हैं। समझ में आया? अरहित वर्णों को लिखने में हम हलंत का प्रयोग करते हैं। अब है क्वेश्चन नंबर थ्री, सही तथा गलत का चिन्ह लगाए, यानी जो वाक्य आपके सही हैं उनके आगे सही का निशान लगाना आपको, और जो वाक्य गलत हैं उनके आगे आप क्रॉस करना है, यानी उनको गलत का निशान लगाना है। तो पहला है आपका, भाषा की सबसे छोटी इकाई शब्द है। सही है? नहीं, गलत है। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? वर्ण। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है, शब्द नहीं है। तो ये वाक्य क्या है आपका? गलत। फिर है आपका, हिंदी की वर्णमाला में ग्यारह स्वर हैं। कितने स्वर हैं? ग्यारह। तो क्या है ये वाक्य? सही। और तीसरा है, स्वरों की मात्राएँ होती हैं व्यंजनों की? नहीं, बिल्कुल सही। अब मैंने बताया था मैंने आपको, स्वरों की मात्राएँ होती हैं लेकिन व्यंजनों की मात्राएँ नहीं होती हैं। अक्ष, त्र, ज्ञ, श्र संयुक्त व्यंजन है। क्या है ये? संयुक्त व्यंजन। गलत। ये क्या है? संयुक्त अक्षर है, संयुक्त वर्ण है, संयुक्त व्यंजन नहीं है। क्या है ये? संयुक्त वर्ण, संयुक्त अक्षर है, संयुक्त व्यंजन नहीं। अभी मैं आपको इसमें बताती हूँ, आपके पास था संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन आपके क्या होते हैं? ये संयुक्त अक्षर हैं। संयुक्त व्यंजन आपके क्या हैं? वर्णमाला में चार संयुक्त अक्षर हैं, अक्षर, तर, ज्ञ, ये संयुक्त अक्षर हैं। लेकिन संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं? जैसे श और त, बस्ता, इस तरह से बनाया था।
और क और ख से मक्खी, ल और ड ड से आधा अक्षर और पूरा अक्षर जब होता है तो वो क्या होता है? संयुक्त व्यंजन। लेकिन ये अक्षर तरह क्या है? क्या है? संयुक्त अक्षर। तो ये आपका गलत है। फिर है, स्वरों को बोलने के लिए व्यंजनों की सहायता लेनी पड़ती है। गलत। स्वरों, स्वर स्वतंत्र होते हैं। स्वरों को बोलने के लिए किसी भी तरह के व्यंजन की सहायता नहीं, किसी भी वर्ण की सहायता नहीं पड़ती है, जबकि व्यंजनों के लिए स्वरों की आवश्यकता पड़ती है, ना कि स्वरों को बोलने के लिए व्यंजन की। तो ये वाक्य आपका गलत है। फिर है आपका नीचे दिए शब्दों का वर्ण विच्छेद कीजिए। देखो मैंने वर्णों को, वर्ण विच्छेद क्या होता है? शब्दों को अलग, शब्द को अलग अलग वर्णों में दर्शाना वर्ण विच्छेद है। जैसे पीला, पी, पा के साथ कौन सी, कौन सा स्वर मिला है? ई। तो प प्लस ई प्लस ल प्लस आ, तो क्या बना? पीला। दिशा, दिशा में छोटी ई, द के साथ क्या है? छोटी ई है, तो द प्लस ई प्लस स प्लस आ, दस, दिशा। कृपा, क प्लस री प्लस आ प्लस प प्लस आ, कृपा। अनार, अ प्लस न प्लस आ प्लस र प्लस अ, अनार। तो इस तरह से आप वर्ण विच्छेद करोगे। फिर है नीचे लिखे संयुक्त अक्षरों तथा संयुक्त व्यंजन के दो दो शब्द बनाइए। देखो संयुक्त अक्षर कक्षा, रक्षा, और संयुक्त व्यंजन क्या है? ये म से जो डबल मात्राएं हैं ये हैं संयुक्त व्यंजन, और जो अक्षर है ये क्या है? संयुक्त अक्षर। तो आपका है पहला कक्षा, अक्षर से क्या? कक्षा, रक्षा। त्र से त्रिशूल, त्रिनेत्र। श्र से श्रेष्ठ, श्रीमान। क्यत, क्यत यह है संयुक्त व्यंजन। वक्त, शक्ति। फिर इधर ज्ञा से ज्ञानी, ज्ञान। म, म से मम्मी, सम्मी, इस तरह से चम्मच, इस तरह से आप बना सकते हो। तो ये है संयुक्त व्यंजन। अब समझ में आ गया आपको संयुक्त व्यंजन और संयुक्त अक्षर। संयुक्त अक्षर चार हैं, अक्षर तर, ज्ञा और स्र। अब बाकी संयुक्त व्यंजन कितने भी बनाए जा सकते हैं। फिर है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीचे दिए गए व्यंजनों को सही स्थान पर लिखिए। अब ये आपके एक बॉक्स दिया हुआ है और इसमें कुछ व्यंजन दिए हुए हैं और नीचे एक चार्ट दिया हुआ है। आपने इसमें फिलअप, मैं मैंने इसमें फिलअप कर दिया है, लेकिन आपको खुद करना है। क ख ग घ ग च छ ज झ ञ, ठीक है, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, सॉरी, इसमें गलत भर रखा है ये। न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श। देखो यहाँ पे ये किसी ने गलत दिया हुआ है, स। यहाँ पे क्या आएगा? य, र, ल, व, श आएगा, ठीक है। हम्म, तो इसमें दे ही नहीं रखा आपका। तो बच्चों आपका ये थे एक्सरसाइज। अभी मैं आपको दूसरा है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, नीचे कुछ नाम लिखे हैं, इन्हें वर्णमाला क्रम में लिखिए। उदिता, ओजस्विता, तान्या, चिराग, अतुल, नीरा, शैलजा, जया। तो आपको इसको वर्णमाला क्रम, वर्णमाला क्रम क्या है? जो वर्ण पहले वर्णमाला में पहले आता है, जैसे आ पहले आता है, ज्ञा लास्ट में आता है, तो हम पहले किसको लिखेंगे? आ वाले वर्ण को, यानी आ से। तो वर्णमाला में जो वर्ण पहले आता है, यानी आ पहले आता है, तो आ से बना जो शब्द इसमें होगा उसे हम पहले लिखेंगे। तो पहला वर्ण इसमें क्या है? अतुल। सबसे पहले आ से कौन सा वर्ण है, कौन सा शब्द लिखा है? अतुल। फिर आ के बाद इसमें कौन सा है? उ, उ से उदिता, फिर ओ, ओजस्विता, फिर ओ के बाद कौन सा वर्ण पहले आता है इनमें? च, तो चिराग, फिर जया, तान्या, नीरा और शैलजा। तो ये आपको वर्णमाला के अकॉर्डिंग यानी वर्णमाला के क्रम में इनको लिखना था। फिर है क्वेश्चन नंबर एट, आ ज फ के उच्चारण वाले तीन तीन शब्द लिखे। जो दूसरी भाषाओं से हमारी वर्णमाला में जो अक्षर आए हैं उनके हमें तीन तीन शब्द लिखने, जैसे डॉक्टर, बाल, चाक, फिर ज से रमजान, जमीन, जहर, फ से फिजा, फिकर, फरिश्ता। ये है आपका ये तीन तीन वर्ड। फिर आपकी नीचे आइए कुछ करें, नीचे दिए संकेतों को पढ़कर खाली वर्गों को पूरा कीजिए। अब इसमें तो भर रखा है, लेकिन इसमें जो आपकी अगर आप लोगों को बुक मिल गई है तो आप उसमें अपना ये फिल कर सकते हो।
भारत का एक राज्य, गु से गुजरात, एक फूल गुलाब, एक पेड़, ब से क्या बनता है? बरगद, और एक पशु बकरी। पढ़ने का स्थान विद्यालय, एक खिलाड़ी विराट, फिर है रहने का स्थान मकान, एक सब्जी मटर। तो ये आपकी वर्ग पहली है। अगर आपको बुक मिल गई है तो आप जो ये खाली स्थान है, जितने भी मैंने पेंसिल से आपके इसमें लिख दिए गए हैं, तो आप उनको अपनी बुक को फिल करना, उसमें अपना ये चैप्टर कंप्लीट करना। फिर इसके अलावा बच्चों मैं आपको इसमें एमसीक्यू दे रही हूँ दोनों चैप्टर के, फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर, दोनों चैप्टर के आपके पास एमसीक्यू हैं जो कि आपने हिंदी नोटबुक में इसको करना है। तो आपका हिंदी व्याकरण पार्ट एक, महाराष्ट्र की भाषा क्या है? वैसे आपने आपको वो भी दिया था, ये पहले चैप्टर के एमसीक्यू हैं, इसको आप अपनी नोटबुक में, जो आपको स्कूल की नोटबुक अगर मिल गई हो तो उसमें लिखिए, अगर नहीं मिली हो तो आप रफ नोटबुक में इसको कर सकते हैं। तो लेकिन इनको लिखना ज़रूरी है, आप ये ज़रूर करिए। महाराष्ट्र की भाषा क्या है? मराठी। क्या है? मराठी। भाषा लिखने के ढंग को क्या कहते हैं? लिपि। अगर आपने वीडियो अच्छे से देख रहे होंगे तो आपको ये क्वेश्चन आराम से अपना आप आ जाएंगे, लेकिन फिर भी मैं इसमें आंसर बताते हुए जा रही हूँ। भाषा लिखने के ढंग को क्या कहते हैं? लिपि। भाषा के को, भाषा के कितने रूप हैं? दो। हिंदी की लिपि क्या है? देवनागरी। पंजाब की लिपि क्या है? गुरुमुखी। भारतीय संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? बाईस, ट्वेंटी टू। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर, फोर्टीन सितंबर। भाषा शब्द किस धातु से बना है? भास धातु से, ख वाला भास धातु से। समाचार पत्र भाषा का कौन सा रूप है? लिखित। भारत की प्राचीनतम भाषा कौन सी है? संस्कृत। कौन सी है? संस्कृत। ग वाला लास्ट। भारत की प्राचीनतम भाषा कौन सी है? संस्कृत। ये तो थे आपके फर्स्ट चैप्टर के एमसीक्यू। सेकंड चैप्टर के एमसीक्यू हैं आपके।
देखो, हिंदी वर्णमाला में कितने स्वर हैं? कितने हैं? अभी आपने पढ़ा है, कितने स्वर हैं? ग्यारह, इलेवन। फिर है, हिंदी व संस्कृत शब्दों के ऊपर खींची जाने वाली रेखा क्या कहलाती है? शिरोरेखा, क वाला शिरोरेखा। निम्नलिखित में संयुक्त वर्ण बताओ। कौन सा है? अक्षा, घ वाला। अक्षा क्या है? संयुक्त वर्ण। वर्णों का व्यवस्थित क्रम क्या कहलाता है? वर्णमाला। क क्या कहलाता है? वर्णमाला। विसर्ग का प्रयोग कहाँ किया जाता है? संस्कृत शब्दों में। ख वाला किसमें किया जाता है? संस्कृत शब्दों में। स्वर रहित व्यंजनों के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? हलंत। क्या प्रयोग किया जाता है? हलंत। भाषा की सबसे छोटी इकाई, क्वेश्चन नंबर सेवन, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? स्वर, व्यंजन या वर्ण? क्या है? वर्ण। अभी मैंने आपको पढ़ाया था ना, तो क्या है? वर्ण। वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? दो। कितने प्रकार के होते हैं? दो। कौन कौन से? स्वर और व्यंजन। व्यंजनों को बोलने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? स्वरों की। किसकी आवश्यकता होती है? स्वरों की। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, स्वर कितने प्रकार के होते हैं? दो। कौन कौन से? सॉरी, स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तीन। कौन कौन से? ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। तो ये आपके एमसीक्यू हैं जो कि आपको अपनी नोटबुक में करने हैं और आपने वैसे मैंने इसमें आपको आंसर बता दिए हैं, आपको अगर फिर भी समझ में नहीं आए तो एक बार पुनः इस वीडियो को देखें और इन क्वेश्चनों को सॉल्व करिए और आपको अपनी हिंदी नोटबुक में इसको करना। और जिन बच्चों के पास बुक मिल गई हो, जिन्होंने बुक खरीद ली हो, वो अपना एक्सरसाइज, इससे आप अपनी एक्सरसाइज भी कंप्लीट करते रहना। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, धन्यवाद। अब मिलेंगे हम नए चैप्टर के साथ।